में दिख रहा है कि भाई सितंबर लास्ट या अक्टूबर में एग्जाम हो सकता है, तो उसके लिए Haryana Adda247 Arjun बैच आ रहा है, तो किसका इंतजार कर रहे हो? मात्र नौ सौ निन्यानवे रुपये आप इन्वेस्ट करके आप उस बैच में एनरोल हो सकते हो। तो इसके लिए adda247 ऐप को डाउनलोड करो और उसमें एनरोल हो जाओ। धन्यवाद।
नमस्कार भाई, कैसे हो सारे? जुड़ो एक बार सारे जल्दी से, फिर इस सेशन की शुरुआत कराएं। जल्दी से जुड़िए। जय राम जी के भाई सबको राम राम। जय बाबा खाटू श्याम जी की। नमस्ते बेटा। जल्दी जुड़ करके लाइक करो, शेयर करो एक बार, और चैनल को सब्सक्राइब कर लो यदि पहली बार जुड़े हो तो। यदि फर्स्ट टाइम जुड़े हैं तो एक बार सेशन को लाइक भी कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। करें शुरू? चलो, पहला क्वेश्चन है, क्रिकेट खिलाड़ी युजवेंद्र चहल का जो है जन्म हरियाणा में कहाँ पर हुआ है? युजवेंद्र चहल का जन्म कहाँ पर हुआ है भाई? अम्बाड़ा, सिरसा, हिसार और जिंद। जिंद में हुआ कि जींद में हुआ है? बताइए कहाँ पर हुआ है? तो उसका आंसर आप क्या देंगे, देने वाले हो कि इनका जन्म है वो जींद में हुआ है। ठीक है, बड़े अच्छे प्लेयर रहे हैं हरियाणा की जब बात करेंगे तो अपने भारतीय टीम में क्रिकेट टीम की जब बात करें बड़े अच्छे स्पिनर रहे हैं। बैटिंग तो खास बच्चे को आते नहीं, लेकिन युजवेंद्र चहल और कुलदीप यादव, इन दोनों की ज़बरदस्त जोड़ी थी किसी टाइम में। ठीक है, ये दोनों बड़ा, बड़ा अच्छा एक तरीके से टीम की प्रदर्शन करते थे। और आजकल चहल सबका सबका टाइम ख़राब चल रहा है तो वो टीम से बाहर हैं, लेकिन अभी जो है कुलदीप यादव का टाइम ठीक चल रहा है, जो अभी एशिया कप जो हुआ था उसमें मैन ऑफ द सीरीज़ थे और फिर भी बाहर बैठा दिया जाता है भाई को। एशिया कप में मैन ऑफ द सीरीज़ थे कुलदीप यादव, ठीक है, और जिसने पांच विकेट तो किसके विरुद्ध लिए थे? पाकिस्तान के विरुद्ध। वो बड़ा अच्छा एक तरीके से खेले और फिर चार विकेट अगले ही मैच में, चार विकेट नेक्स्ट फिर श्रीलंका के खिलाफ भी उन्होंने चार विकेट लिया है, तो अच्छा खासा प्रदर्शन किया है उन्होंने कुलदीप यादव ने। और मैन ऑफ द मैच कौन रहे थे इस मैच में? फाइनल की बात करेंगे तो फाइनल में मैन ऑफ द मैच वही रहे थे जो इसने एक ओवर में चार विकेट लिया। वो एक तरीके से ऐसा लगा कि मखा यार देख यार, मतलब कभी किसी ज़माने में आपको पता होगा लसित मलिंगा ने भी चार विकेट लिया हुआ है, हैट्रिक भी थी उसमें में भी, और चार विकेट उसने न्यूजीलैंड के विरुद्ध लिया हुआ है। कभी एक क्लिप देखी होगी आपने कभी, तो आ, तो उसी तरीके से अभी हाल ही में चार विकेट लिया एक ओवर में, लेकिन हैट्रिक नहीं है किसी उसमें ओवर में, लेकिन चार विकेट बहुत होती हैं। टोटल छः विकेट लिए जिसने मैन ऑफ द मैच जीता है इस एशिया कप में। एशिया कप को इंडिया ने कौन सी बार जीता? आठवीं बार है ना। पहली बार भी इंडिया ने जीता था जब उन्नीस सौ चौरासी में पहली बार एशिया कप एशिया कप हुआ था क्रिकेट में जब बात करेंगे तो भी वो किसने जीता था? इंडिया ने जीता था, और उसमें भी श्रीलंका को ही हराया था हमने। अगला है नीरज चोपड़ा ने 2020 टोक्यो ओलंपिक में किस खेल में स्वर्ण पदक जीता है? तो वो पता नहीं आपको इस बारे में, तो वो किस में है? भाला फेंक में, गोला फेंक में है? तो वो जेवलिन थ्रो में है। किस में है? जेवलिन थ्रो में उन्होंने कौन सा पदक जीता है? तो जेवलिन थ्रो में इनके द्वारा दस दो हज़ार बीस टोक्यो ओलंपिक में इन्होंने गोल्ड मेडल अपने जीता है, गोल्ड मेडल। और ये चोपड़ा साहब वो वही भी बन गए हैं, पहले भारतीय बन गए हैं, पहले भारतीय जिन्होंने अभी हाल ही में वर्ल्ड एथलेटिक चैंपियनशिप हुई थी, वर्ल्ड एथलेटिक्स चैंपियनशिप की जब हम बात करेंगे तो एथलेटिक्स चैंपियनशिप की जब हम बात करें, वर्ल्ड एथलेटिक चैंपियनशिप, उसमें आपसे कोई पूछे तो उसमें वर्ल्ड एथलेटिक चैंपियनशिप में गोल्ड मेडल जीतने वाले पहले भारतीय, जेवलिन थ्रो में ही गोल्ड मेडल जीतने वाले पहले भारतीय, वो भी कौन बने हैं? तो वो भी नीरज चोपड़ा बने हैं। वर्ल्ड नंबर वन रैंकिंग भी इनकी रही है जेवलिन थ्रो में, नंबर वन रैंकिंग के भी इन्होंने हासिल करी, तो वो नीरज चोपड़ा है। नीरज चोपड़ा का संबंध अपने कहाँ से माना जाता है? अपने नीरज चोपड़ा का संबंध है पानीपत से। कहाँ से माना जाएगा? पानीपत से इसका संबंध आप मानते हो, ठीक है। और इनके नाम से एक स्टेडियम भी नाम रखा गया है, पुणे में इनके नाम से एक स्टेडियम रखा गया है, स्टेडियम का नाम। और जिस नाम से जहाँ से जब इन्होंने टोक्यो ओलंपिक में जिस तारीख को गोल्ड मेडल जीता था, सात अगस्त को जीता था, है ना, सात अगस्त को जब उन्होंने गोल्ड मेडल जीता तो उस दिन को हम भारत जो है भारतीय सरकार ने इसको राष्ट्रीय जेवलिन थ्रो डे के रूप में मनाने की घोषणा करी, राष्ट्रीय जेवलिन थ्रो डे। तो उस दिन हम राष्ट्रीय जेवलिन थ्रो डे मनाते हैं। जिस दिन इन्होंने गोल्ड मेडल जीता था उस दिन भारत जो है नेशनल लेवल के ऊपर राष्ट्रीय स्तर पर जेवलिन थ्रो डे मनाया जाता है। ये सब आप अच्छे से जानते हैं इन बारे में आपको, है ना। आपने नाम सुना होगा, भारत में भी एक बड़ा नाम है अपने यहाँ पर वर्तमान में, आपने नाम सुना होगा मीराबाई चानू, मीराबाई चानू। तो मीराबाई चानू भी अच्छा प्रदर्शन कर रही हैं, ठीक है, चाहे वो एशियन गेम्स हो, चाहे टोक्यो ओलंपिक हो, चाहे वो कॉमनवेल्थ गेम्स हो, तो सभी में वो अच्छा प्रदर्शन करने लग रही हैं, सभी में अच्छा प्रदर्शन करने लग रही हैं, बिल्कुल भाई।
कहाँ गुरुजी हैं? मैं अभी 96 में क्लास ले रहा हूँ, क्लास ले, लेते ही चलूँगा। ओके ठीक है, तो इसकी जब बात करेंगे तो आप याद रखना मीराबाई चानू और भारोत्तोलन की बात करें, गोला फेंक में आपने नाम सुना होगा, शॉटपुट में जो है दीपा मलिक, आपसे कोई पूछे दीपा मलिक, तो दीपा मलिक ने भी जो है रियो ओलंपिक पैरा ओलंपिक में पदक जीत रखा हमारे लिए, इसलिए उनको मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार भी दिया गया था मीराबाई चानू को 2019 में। अगला है साई राष्ट्रीय मुक्केबाजी अकादमी रोहतक की स्थापना कब की गई? बताइए। राष्ट्रीय मुक्केबाजी अकादमी रोहतक की स्थापना जो स्पोर्ट्स अथॉरिटी ऑफ इंडिया है, स्पोर्ट्स अथॉरिटी ऑफ इंडिया, उसने जब हम बात करेंगे तो नाम राम भाई नमस्ते, लवी सिंह, अजय भाई राम राम, गुड मॉर्निंग भाई, गुड इवनिंग प्रिया। एक बार सभी सेशन को लाइक करो, एक बार जल्दी से जल्दी से सेशन को लाइक करिए। हाँ पैरा, तो ये कहाँ कब स्थापना हुई है? तो अभी हाल ही में मुक्केबाजी जो अकादमी है जो रोहतक में स्थापित की गई है, और एथलेटिक अकादमी भी रोहतक में है। हमारी जो एथलेटिक्स अकादमी की बात करेंगे तो रोहतक हरियाणा की, हरियाणा की राज्य स्तरीय एथलेटिक्स अकेडमी भी कहाँ पर है? तो उसका आंसर भी आप क्या दे, आप आंसर क्या दे रहे हैं? तो उसका आंसर आप यही दे रहे होंगे। तो आंसर आपके द्वारा क्या दिया गया है? तो वो भी रोहतक आएगा। रोहतक में और क्या है? रोहतक में राजीव गांधी स्टेडियम है, छोटूराम स्टेडियम है, राजीव गांधी स्टेडियम में एथलेटिक अकेडमी है। राजीव गांधी स्टेडियम जो नेशनल लेवल के अच्छे खासे एथलेटिक्स के जो है गेम्स कराता है। चौधरी छोटूराम स्टेडियम की बात करें तो यहाँ पर तो भर्ती ही होती हैं, और तो क्या होता है। चौधरी छोटूराम स्टेडियम भी आपको कहाँ पड़ता है? तो वो भी आपको रोहतक में ही पड़ेगा। वो भी कहाँ पर पड़ेगा? रोहतक में ही पड़ेगा। पंद्रह से बीस क्वेश्चन आए थे, बिल्कुल आए थे भाई, बिल्कुल। यदि अच्छी पता है आपको तो अच्छी बात है। नेक्स्ट है, हरियाणा की टीम किस वर्ष रणजी ट्रॉफी जीती थी? हरियाणा की टीम किस वर्ष रणजी ट्रॉफी जीती? उन्नीस सौ अस्सी, बयासी और नवासी और नब्बे। हरियाणा की टीम किस वर्ष रणजी ट्रॉफी जीती थी? तो आंसर आप क्या देने वाले होंगे? नाइनटीन एटी में जीती थी, नाइनटीन एटी टू में, नाइनटीन एटी नाइन में और नाइनटीन नाइन्टी में। कब जीती थी? इसका आंसर एक बार जल्दी जल्दी कमेंट के बताना है आपको, क्या आंसर आप लगाना चाहेंगे। और एक बार है ना जल्दी सेशन को है ना लाइक एक बार जल्दी करो बेटा, सेशन को लाइक करिएगा जल्दी से, जल्दी जल्दी सेशन को लाइक करिए। और इसको मतलब यदि आप पहली बार जुड़े हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। डेली क्लास होती है रात को ये नौ बजे, ठीक है। उन्नीस सौ अस्सी, बयासी, नवासी, नब्बे, तो ये कब होती है? उन्नीस सौ नब्बे की जब बात करें तो नब्बे में इसका आंसर आप देते हैं। नेक्स्ट है, हरियाणा के किस मुक्केबाज ने टोक्यो ओलंपिक में विश्व नंबर वन के रूप में प्रवेश किया था लेकिन मेडल नहीं जीत पाए, लेकिन मेडल नहीं जीत पाए थे?
तो क्या नाम है उनका, जो टोक्यो ओलंपिक में अच्छा प्रदर्शन नहीं कर पाए, लेकिन जब वो गए थे तो उस समय पर उनकी रैंकिंग वर्ल्ड नंबर वन थी। ठीक है, उन, उनकी रैंकिंग जो है वो वर्ल्ड नंबर वन थी। तो उसका आंसर आपके द्वारा क्या दिया जाएगा बताइए जल्दी से, जल्दी से बताइएगा इसका आंसर आप क्या देने वाले होंगे। तो उसकी नंबर वन नंबर वन रैंकिंग थी भाई, तो वो थे अमित पंघाल, जिनका संबंध अपने रोहतक से ही माना जाता है। तो अमित पंघाल जो है बॉक्सिंग से इनका संबंध माना जाता है। रवि कुमार दहिया, रवि कुमार दहिया का नाम भी सुने होंगे आप। रवि दहिया के बारे में तो हमने सोचा भी नहीं था कि ये हमारे लिए मेडल ला सकते हैं। ठीक है, तो इन्होंने भी टोक्यो ओलंपिक में हमारे लिए जो है सिल्वर मेडल लेकर के आए थे। बजिंदर सिंह की बात करें तो वो मुक्केबाज हैं जिनका संबंध भिवानी से है। तो पहली बार तो हमारे यहाँ बॉक्सिंग में मेडल आया था ओलंपिक में, तो वो बीजिंग ओलंपिक में आया था, ये भी आप जानते होंगे। बीजिंग ओलंपिक की जब हम बात करेंगे तो, तो आंसर आप क्या देने वाले होंगे? तो इसका सही आंसर तो अमित पंघाल ही देने वाला क्वेश्चन का। टोक्यो ओलंपिक में द इंडियन जो है contingent at the Tokyo Olympics include 126 जो है एथलेटिक्स। तो भारतीय दल में 126 एथलीट शामिल थे, उनमें से कितने हरियाणा के थे? 126 में से कितनों का संबंध जो है वो हरियाणा से माना जाता है बताइए। कितनों का संबंध हरियाणा से माना जाएगा, ये एक बार जल्दी से कमेंट करके बता आंसर देना है, जल्दी से कमेंट करके बताइएगा। 25 का, 10 का, 31 का और 50 का, किन का संबंध हरियाणा से माना जाएगा? तो कितने थे हरियाणा से संबंधित हम बात करेंगे तो कितना संबंध आता है? 31 केवल हरियाणा से थे। अगला है क्रिकेट माई स्टाइल पुस्तक के लेखक कौन है, मतलब किसकी ये पुस्तक किसकी है? क्रिकेट माई स्टाइल पुस्तक किसकी है बताइए जल्दी से। क्रिकेट माई स्टाइल पुस्तक किसकी है? कपिल देव, सुनील गावस्कर, इमरान खान या मोहिंदर अमरनाथ? ये ऑप्शन दे रखे हैं ना, बिल्कुल बताइए जल्दी से। किसको हरियाणा का हरिकेन कहते हैं? हरियाणा का हरिकेन के नाम से किसे जाना जाता है? तो हरियाणा के हरिकेन की जब बात करेंगे तो इसका आंसर आपके द्वारा क्या दिया जाता है? तो हरियाणा का हरिकेन कहते हैं किसको, वो आप क्या देने वाले होंगे? तो बोलेंगे कपिल देव को जाना जाता है। किसको? कपिल देव को ही जाना जाता है। नेक्स्ट है, हरियाणा में ओलंपिक स्वर्ण पदक विजेताओं को नगद पुरस्कार राशि का प्रावधान किया है। यदि कोई भी हरियाणा में ओलंपिक में कोई भी पदक जीत जाए हरियाणा कोई खिलाड़ी, तो हरियाणा सरकार उसको कितना पैसा देती है? हरियाणा सरकार उसे कितना पुरस्कार राशि देती है? तो उसका आंसर आपके द्वारा क्या लगाया जाएगा बताइए।
तो जल्दी जल्दी बताइए। छः करोड़ रुपए दिए जाते हैं, थोड़े कम है तो सबने बेरा इसका तो छः करोड़ रुपए दिए जाते हैं। अगला है, भारतीय दल ने टोक्यो ओलंपिक में कुल सात पदक जीते, उसमें से हरियाणा कितने थे? भारतीय दल ने टोक्यो ओलंपिक में कुछ सात सात पदक जीते हैं, उनमें से हरियाणा के कितने खिलाड़ी हैं? चार, छः, तीन और पाँच। चार, छः, तीन और पाँच। कितने खिलाड़ी ऐसे थे सात में से? हमारे इकतीस खिलाड़ी गए, इकतीस में से सबसे ज़्यादा खिलाड़ी सात में से चार मेडल तो हम ही लेके आए। क्या बात कर रहे हैं यार ये, है ना? बिल्कुल जी। तो तीनों में तो हमारा योगदान सीधा सीधा है। चौथे में भी हम जब बात करेंगे तो हमारे दो खिलाड़ी थे हॉकी की जब हम बात करते हैं तो। हरियाणा के खिलाड़ियों द्वारा टोक्यो ओलंपिक पैरा ओलंपिक 2021 में जीते गए कुल पदक कितने हैं? हरियाणा के खिलाड़ी टोक्यो पैरा ओलंपिक में 2021 में जो हुआ उसमें मतलब गिना तो 20 वाला ही जाएगा, लेकिन जो हुआ तो इसका आंसर आप क्या देंगे कि कुल पदक कितने? चार, छः, आठ और दस कितने हैं? तो उसका आंसर आप क्या देंगे? तो छः पदक हरियाणा से संबंधित थे। फरवरी 2021 में आयोजित छत्तीसवीं राष्ट्रीय जूनियर एथलेटिक चैंपियनशिप में हरियाणा राज्य में कितने स्वर्ण पदक जीते हैं? हरियाणा राज्य ने कितने स्वर्ण पदक जीते? इक्कीस पदक जीते हैं। खेलों में तो हमारा कोई सानी नहीं है। वह खिलाड़ी जिसने टोक्यो ओलंपिक 2020 में कुश्ती में रजत पदक जीता, वह खिलाड़ी जिसने टोक्यो ओलंपिक 2020 में कुश्ती में रजत पदक जीता, बजरंग पूनिया, रवि कुमार दहिया, दीपक पूनिया और विनेश फोगाट। जिसने टोक्यो ओलंपिक 2020 में कुश्ती में स्वर्ण पदक जीता है, कौन सा स्वर्ण तो जीता है कौन कुश्ती में? तो कुश्ती में तो इनमें थे, है ना। तो रजत पदक जीता किसके द्वारा जीता था? रवि कुमार दहिया, नारा नारे गांव सोनीपत से। नेक्स्ट है, एच ओ ए का पूर्ण रूप क्या है? मतलब क्या है इसका एच ओ ए का? एच ओ ए का पूर्ण रूप क्या है उसके बारे में आप क्या आंसर देने वाले होंगे? Haryana oil association, Haryana Olympic association, health Olympic authority और हरियाणा ओलंपिक अथॉरिटी। क्या आंसर आप लगाएंगे बताइए? तो हरियाणा ऑयल एसोसिएशन या हरियाणा ओलंपिक एसोसिएशन। हमारे यहाँ जब हम बात करेंगे तो राज्य स्तरीय खेल विद्यालय की स्थापना कहाँ पर की जानी है? तो वो हमारे यहाँ होना सोनीपत में, ठीक है। राज्य स्तरीय खेल विद्यालय कहाँ पर स्थापित होना है? सोनीपत में। और आपने नाम सुना होगा राई, जहाँ पर मोतीलाल नेहरू आवासीय विद्यालय है, खेल विद्यालय है, उसी परिसर में ही आपको ये यूनिवर्सिटी बनने जा रही है, राज्य स्तरीय खेल यूनिवर्सिटी, जिसको हम बात करेंगे तो और यहाँ पर सोनीपत में बनाया जाएगा। राष्ट्रीय स्तरीय खेल विद्यालय कहाँ पर पड़ता है? तो वो अपने यहाँ पर मणिपुर में पड़ता है, जिसकी स्थापना 2018 में की गई थी, ये भी आप अच्छे से जानते होंगे, ठीक है। तो इसकी जब बात करें तो इसका पूर्ण रूप आपको देखने वाले होंगे तो क्या है, हरियाणा ओलंपिक एसोसिएशन इसको आप बोल रहे हैं। नेक्स्ट है हरियाणा हरिकेन के नाम से तो आप कप, कपिल देव को ही जानते हैं, हम पहले बात कर चुके हैं आपको। नवाब अली मंसूर अली पटौदी का संबंध क्रिकेट से है, है ना। नीरज चोपड़ा का संबंध आपको भाला फेंक से माना ही जाता है। किस खिलाड़ी को हरियाणा में बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ का ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया? इससे पहले हमारी बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ अभियान की जब शुरुआत हुई थी 2015 में, तो इसके ब्रांड एम्बेसडर कौन था? तो इसका उस टाइम पर ब्रांड एम्बेसडर किसको बनाया गया था? तो वो बनाया गया था परिणीति चोपड़ा को। किसको बनाया गया था? परिणीति चोपड़ा को बनाया गया था। लेकिन उसके बाद अभी हाल ही में वर्तमान में कौन है? वो भाई वहाँ भी बैठी थी अपने दिल्ली, दिल्ली में भी, वो अपने वहाँ दिल्ली में भी बैठी थी। कुश्ती प्लेयर हैं जिनका संबंध अपने यहाँ कुश्ती से माना जाता है, हरियाणा की है वो। क्या नाम आएगा उसका? तो आंसर आएगा साक्षी मलिक। आप इसको आंसर दे रहे हो, क्या नाम देंगे? साक्षी मलिक, बिल्कुल जी। तो साक्षी मलिक बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ अभियान की ब्रांड एम्बेसडर बना रखी हैं, ठीक है, याद रखना इसको। दीपा मलिक की बात करें, दीपा मलिक है हरियाणा पैरा ओलंपिक जो संघ है उसकी अध्यक्ष, और ओलंपिक संघ की भी पहली महिला अध्यक्ष की बात करें तो पीटी उषा का नाम लिया जाए है। अर्जुन पुरस्कार विजेता भीम सिंह ने उन्नीस सौ छियासठ में किस खेल में हमें ऐसे खेलों में स्वर्ण पदक जीता था? किस खेल में ऐसे खेलों में मतलब स्वर्ण पदक जीता, खेल कौन सा था वो? उसका आंसर आप देंगे तो क्या देने वाले होंगे? तो क्या है ऊंची कूद, मैराथन, स्प्रिंट रेस और तीरंदाजी। क्या आंसर आपके द्वारा दिया जाएगा? किसमें जीता है उन्होंने, ऊंची कूद में, मैराथन में, स्प्रिंट रेस में या तीरंदाजी में? क्या इसका आंसर आपके द्वारा दिया जाएगा? तो उन्होंने किस में जीता है? ऊंची कूद का इसका आंसर आपके द्वारा दिया जा रहा होगा। हरियाणा में Motilal Nehru school of sports किस जिले में है? ये तो देखो मैंने अभी अभी थोड़ी देर पहले जिक्र किया था इसका, बिल्कुल थोड़ी देर पहले जिक्र किया है कि भाई हरियाणा में मोतीलाल नेहरू स्कूल जहां पर अभी हाल ही में राज्य स्तरीय खेल विद्यालय की स्थापना करेगा हरियाणा, आपने जैसे पंजाब करेगा पटियाला में, यूपी करेगा मेरठ में, ठीक है, तो उसी तरीका दिल्ली ने कर दिया है। दिल्ली का खेल विद्यालय की पहली महिला चांसलर बनेगी, वो पहली चांसलर बनेगी और वो महिला बनेगी, नाम है उनका कर्णम मल्लेश्वरी। तो कर्णम मल्लेश्वरी का संबंध भारोत्तोलन से माना जाता है, वेट लिफ्टिंग से। इनका संबंध अपने हरियाणा के यमुनानगर से मानते हैं, लेकिन मुख्य रूप से मूल रूप से तो वो तेलंगाना से संबंध रखती हैं। तो बताइएगा ये कहाँ पर पड़ता है? तो बोलेंगे सोनीपत में पड़ती है। कहाँ पर ये? सोनीपत में। हरियाणा के मुख्यमंत्री ने किस खिलाड़ी के नाम पर गप्पू वाला बाग जो है स्थल पर मिनी स्पोर्ट्स स्टेडियम बनाने की घोषणा करी है? साक्षी मलिक, महावीर फोगाट या फिर कोई और आंसर आप देने वाले हों। किन के नाम पर? फ्लाइंग सिख सरदार मिल्खा सिंह के नाम पर हम बात करेंगे तो एक स्टेडियम के बनाने की घोषणा करी है। क्रिकेट टेस्ट में किसे, जिसमें हरियाणा के कपिल देव ने सबसे अधिक विकेट लेने का रिकॉर्ड बनाया है वो बताइए। उसमें चार सौ बत्तीसवां विकेट लिया गया, तो वो मतलब रिकॉर्ड बनाने का के लिए चार सौ बत्तीसवां विकेट लिया, कब की बात है? क्या बात है, ऐसे क्वेश्चन भी याद आते हैं क्या? ये आए हुए क्वेश्चन है, इसका मतलब ये ये क्वेश्चन आए हुए हैं भाई, ठीक है, मैंने अपनी मर्जी से नहीं लगाया कोई भी। अंशुमन तंवर, हिंदी की क्लास बहुत जल्दी शुरू हो जाएंगी, चिंता मत करो, हो जाएंगी क्लास शुरू उसमें भी, ठीक है। मतलब आने वाले सोमवार मंगलवार को जरूर करा दूंगा शुरू, ठीक है। उससे पहले अभी मैं कल आपको बता दूंगा कि कब शुरू होंगी, पक्का श्योर बता दूंगा। हिंदी की क्लास और इंग्लिश की क्लास कब शुरू होंगी कल, ठीक है। अभी मेरे पास टाइम नहीं मिला है क्योंकि अभी आप जब आप बैच ले रहा था मैं क्लास में ऐप पे, तब पूछा था आपने कि हिंदी की क्लास कब शुरू होंगी और इंग्लिश की, तो वो आपको कल बताऊंगा मैं। आज मैं पूछ लूँगा कल दिन में सुबह सुबह, और फिर मैं शाम को आऊँगा ना मेरी क्लास में, तब बता दूंगा आपको कब शुरू होंगी, ठीक है बेटा, ठीक है। चलो बताइए, तो किस तारीख की बात है वो जब उन्होंने ये चार सौ बत्तीसवां विकेट लिया था? तो बोलेंगे आठ फरवरी उन्नीस सौ चौरानवे की बात है। चलो फिर आगे चले हैं। हरियाणा की प्रसिद्ध खिलाड़ी गीता जुत्शी का संबंध, ये जब शुरू शुरू में जब पेपर शुरू हुए ना, इस गीता जुत्शी ने बांस रखे थे भाई, मतलब इतने क्वेश्चन आए थे पूछो मत, बहुत ज़्यादा क्वेश्चन पूछे गए थे गीता जुत्शी का, ये यही क्वेश्चन पूछा गया था बहुत बहुत ज़्यादा बार। बताइएगा जिम्नास्टिक, दौड़, बैडमिंटन या किसी और में, क्या इसका आंसर आपके द्वारा दिया जाएगा बताइए। और एक बार सभी बच्चे सेशन को लाइक बटन दबा करके और बस न्यू फटाफट आंसर दो इसका, कति न्यू मतलब टाइम मत लगाया करो। आपके पास क्वेश्चन आया आंसर दे दिया फट से, तो आंसर क्या देंगे आप? दौड़ इसका आंसर आप देने वाले होंगे, या फिर आंसर आएगा एथलेटिक्स, या तो ऑप्शन में एथलेटिक्स मिलेगा या दौड़ मिलेगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन आता है, दीपा मलिक का संबंध किस खेल से है? दीपा मलिक का संबंध जो रिटायर हो चुके हैं, जिनको 2019 में मेजर किसके साथ, बजरंग पूनिया के साथ मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार भी दिया जा चुका है, उसी की बात कर रहा हूं मैं। दीपा मलिक, दीपा मलिक का संबंध सोनीपत से और बजरंग पूनिया का संबंध वर्तमान में बेशक सोनीपत में रहते हों, लेकिन उनका संबंध झज्जर से माना जाता है, लेकिन उनका संबंध झज्जर से माना जाता है, ठीक है। और ये बजरंग पूनिया क्या खेलते हैं? कुश्ती, लेकिन ये खेलती हैं शॉटपुट में आता है, पैरा खिलाड़ी हैं ये, ठीक है, दिव्यांग खिलाड़ी हैं। और इसकी बात करें तो अभी हाल ही में रिटायर हो चुकी हैं और दो तीन साल पहले की बात है, ये क्या बनाई गई थी, चुनाव आयोग ने ब्रांड एम्बेसडर बनाई थी, अपनी ब्रांड एम्बेसडर भी इनको बनाया था, तो इसका नाम आप शॉट फुट देने वाले हो। अगला है, हरियाणा की बेटी सुनीता सिंह गुज्जर का संबंध किस खेल से है? सुनीता सिंह गुज्जर वो क्या खेलती हैं? हरियाणा की बेटी सुनीता सिंह गुज्जर क्या खेल खेलती हैं, कौन सा खेल से इनका संबंध माना जाता है? जल्दी से आंसर दीजिएगा, क्या आंसर आप देने वाले हो बताइए। बहुत बढ़िया भाई, तो भारोत्तोलन है, पर्वतारोहण है, कुश्ती है या दौड़ है, क्या आंसर आपके द्वारा दिया गया है? जल्दी से कमेंट करके बताइए।
तो इसकी हम बात करेंगे तो इनका संबंध, ये पर्वतारोही हैं और माउंटेनियर हैं ये। हरियाणा की कौन सी खिलाड़ी बाकी तीन खिलाड़ियों से अलग खेल खेल से संबंधित है? मतलब तीन खिलाड़ी ऐसी हैं जो एक ही खेल खेलती हैं, लेकिन जो एक ऐसी है जो इनमें से अलग है। तो अनिता कुंडू है, ममता सोदा है, संतोष यादव है और कोमल गुर्जर है। इनमें से कौन ऐसी है जो एक जो उसका खेल अलग है? क्या नाम है उसका? डेफिनेटली आपने सबके नाम सुन रखे होंगे, कम से कम जो तीन है ना उनके नाम तो जरूर सुन रखे होंगे। तो इसकी जब बात करेंगे तो आंसर क्या दिया आपने? कोमल गुर्जर। तो इनका संबंध माउंटेनियर से नहीं है। तो ये तीनों, ममता सोदा भी इसी से संबंधित है। अनीता कुंडू तो वही है ना, अनीता कुंडू तो वही जिसने तीन बार माउंट एवरेस्ट को फतह किया है। संतोष यादव पहली ऐसी हैं जिन्होंने दो बार फतह किया है। अनीता कुंडू तो ऐसी पहली भारतीय महिला भी हैं जिन्होंने चाइना और नेपाल दोनों तरफ से माउंट एवरेस्ट को फतह करने का काम किया है। रानी रामपाल का संबंध किस खेल से है? गोल्फ, ताइक्वांडो, हॉकी या फिर जिम्नास्टिक। रानी रामपाल के नाम से अभी हाल ही में एक स्टेडियम का नाम भी रखा गया था रायबरेली यूपी में। और इनकी जब बात करें इनका संबंध है शाहबाद से, कुरुक्षेत्र शाहबाद से माना जाता है। और अभी हाल ही में हमारी महिला हॉकी टीम जिमना अपने यहाँ टोक्यो ओलंपिक के सेमीफाइनल में पहुंची, ऐसा पहली बार हुआ वो इनकी कप्तानी में हुआ। ओलंपिक के इतिहास में पहली बार सेमीफाइनल में महिला हॉकी टीम पहुंची हो, वो फर्स्ट टाइम हुआ जिनकी कप्तान थी महिला खिलाड़ी ये है रानी रामपाल, ठीक है। और उस खेल की जब बात करें तो इस हॉकी टीम में नौ खिल, महिला खिलाड़ी हरियाणा से थी। तो हरियाणा का बोलबाला है यदि आप हॉकी की जब बात करेंगे तो इनका संबंध किससे माना जाता है? रानी रामपाल का संबंध हॉकी से मानते हैं। और रानी रामपाल को 2020 में मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार भी मिल चुका है। हमारे यहाँ 2020 में पांच खिलाड़ियों को मिला था, पांच में से दो महिला खिलाड़ी थी और वो थी आ, दो महिला खिलाड़ी ऐसी थी जिनका संबंध हरियाणा से था। एक तो ये रानी रामपाल को मिला था और एक मिला था विनेश फोगाट को। तो विनेश फोगाट और रानी रामपाल दोनों को मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार मिल चुका है। इसके अलावा एक और थी मनी मनिका, क्या नाम, मनिका बत्रा। मनिका बत्रा भी ऐसी महिला खिलाड़ी जो भी 2020 में मेजर ध्यानचंद ले चुकी हैं, उनका संबंध टेबल टेनिस से है। और ये जो किससे खेलती हैं रानी रामपाल, तो इससे किससे है और विनेश फोगाट कुश्ती से है ही, ये तो आप जनता जानते हैं पहले से ही। आगे चलते हैं। हरियाणा की किस बेटी ने तीन एम एम की वो जो है क्या है बोर्ड बनाने का राष्ट्रीय रिकॉर्ड बनाया है? राष्ट्रीय रिकॉर्ड बनाया है, बताइए क्या आंसर आप देने वाले होंगे। जल्दी जल्दी कमेंट के आंसर दीजिएगा, बहुत बढ़िया पढ़ रहे हो, जल्दी से कमेंट का क्या आंसर दीजिएगा। बहुत बढ़िया भाई।
तो इसका आंसर आपके द्वारा क्या दिया गया? तो उसका आंसर आप देंगे साक्षी गर्ग। अगला है, हरियाणा का कौन सा खिलाड़ी भारत का दो सौ उनतीसवां एक दिवसीय खिलाड़ी बना था? बताइएगा, हरियाणा का कौन सा खिलाड़ी भारत का दो सौ उनतीसवां एक दिवसीय खिलाड़ी बना? अमन मलिक, कुलदीप चाहर, युधविंदर सिंह और नवदीप सैनी। बताइएगा क्या आंसर आप देने वाले हैं। तो नवदीप सैनी, हम इनमें तो नवदीप सैनी खेल रहा था, तो नवदीप सैनी इसका आंसर आप देने वाले हो, बिल्कुल जी। अगला है, किस खिल हरियाणवी खिलाड़ी को फिक्की ने sports person of the year 2019 पुरस्कार दिया है? सविता पूनिया, दीप्ति रानी, कमलेश कुमारी और रानी रामपाल। किसको दिया है? तो अभी हाल ही की बात करेंगे तो ये रानी रामपाल को दिया था भाई। अगला क्वेश्चन है, अभी हरियाणा की कितनी महिला हॉकी खिलाड़ियों ने टोक्यो ओलंपिक 2020 में आ, हॉकी टूर्नामेंट में भारत का प्रतिनिधित्व किया? जो हमने थोड़ी देर पहले पूछा था, कितनी महिला खिलाड़ियों ने? नौ महिला खिलाड़ियों ने प्रतिनिधित्व किया। माउंट एवरेस्ट पर दो बार चढ़ने वाली महिला खिलाड़ी महिला कौन है? तो वो संतोष यादव का नाम लेने वाले और रेवाड़ी से जिनका संबंध माना जाता है। विश्व कुश्ती प्रतियोगिता में दो पदक जीतने वाले पहले भारतीय पहलवान, विश्व कुश्ती चैंपियनशिप में दो पदक जीते हैं तो वो बजरंग पुनिया ने जीते हैं। हरियाणा का प्रसिद्ध खिलाड़ी ओम प्रकाश जो है किस खेल से जुड़ा है? हरियाणा खिलाड़ी ओम प्रकाश किस खेल से जुड़ा है? तो आंसर आप क्या देंगे? शॉटपुट से, क्रिकेट से या बैडमिंटन या हॉकी से? तो आंसर आप क्या देंगे? शॉटपुट से इनका संबंध माना जाता है। हरियाणा के फरीदाबाद जिले में स्थित नाहर सिंह स्टेडियम किस खेल के लिए प्रसिद्ध है? राजा नाहर सिंह स्टेडियम किस खेल के लिए जाना जाता है? आंसर दीजिएगा, क्या देने वाले हो? राजा नाहर सिंह स्टेडियम किस खेल के लिए जाना जाता है, किस खेल के लिए प्रसिद्ध है, उसके बारे में आप आंसर देंगे तो क्या है? फुटबॉल, बॉक्सिंग, क्रिकेट और बहुदेशीय। आगे अलग अलग मतलब कोई कुछ भी खेल लो तो राजा नाहर सिंह क्रिकेट स्टेडियम के नाम से इसको जाना जाता है, तो बोलेंगे सी क्रिकेट। आदित्य राज विश्व मैराथन चैलेंज पूर्ण करने वाला प्रथम भारतीय बने, उनका संबंध किससे माना जाता है? गुड़गांव, पंचकुला, अंबाला, करनाल। ठीक है, बताइए जल्दी से क्या देंगे?
तो बताइए ऐसा करने वाला पहला बंदा माना जाता है, तो उसका संबंध कहाँ से है? तो उसका संबंध है गुरुग्राम से। कहाँ से है? गुड़गांव से। पैरा ओलंपिक खेलों में पदक जीतने वाली हरियाणा की प्रथम महिला कौन थी? पैरा ओलंपिक खेलों में जो है खेलों में पदक जीतने वाली हरियाणा की प्रथम महिला कौन थी? ममता खरब, गीतिका जाखड़, सीमा पूर्णिल अंति अंतिल और दीपा मलिक। तो ये तो पैरा ओलंपिक खिलाड़ी खेली नहीं, ये तो खर ममता खरब, गीता जाखड़ और सीमा पुनील अंतिल ये तो पैरा खिलाड़ी हैं ही नहीं, बच्ची एक का है पैरा खिलाड़ी। तो तो आंसर क्या आएगा? दीपा मलिक। इसी ने जीता है सबसे पहले, इसी ने सबसे पहले जीता है। अगला है हरियाणा के उस व्यक्तित्व, क्रिकेट व्यक्तित्व का नाम बताइए जिसकी कप्तानी में भारत ने उन्नीस सौ तिरासी में वर्ल्ड कप जीता। क्या बात करते हो? कपिल देव, अजय जडेजा, जोगिंदर सिंह शर्मा और महेंद्र सिंह धोनी। जोगेंद्र शर्मा ने तो वो एक और फेंका था जिसके कारण आज वो डीएसपी बन रहा है, है ना। अजय जडेजा भी अपने हरियाणा से थे लेकिन थे, लेकिन ये बताओ अजय जडेजा जो हैं अपने हरियाणा के थे लेकिन खेला करते किसी और टीम की तरफ से, ऐसा कुछ था? बताओ किसकी तरफ से खेले आ रहे थे? भाई गुजरात की बड़ौदा की टीम से खेले आ रहे थे या भाई मुंबई की टीम से खेले आ रहे थे। बड़ा अच्छा प्लेयर रहे हैं, बड़े अच्छे फील्डर और बैट्समैन की हम बात करेंगे तो तो कपिल देव की कप्तानी में ऐसा उन्होंने किया है, वर्ल्ड कप जीता है। 2015 में बैडमिंटन में विश्व में पहला स्थान प्राप्त करने वाली भारत की की खिलाड़ी जो हरियाणा में जन्मे खिलाड़ी का नाम बताइए। ऐसी महिला खिलाड़ी हैं कोई जो 2015 में नंबर वन रैंकिंग रही बैडमिंटन में और उनका जन्म हरियाणा में कहाँ पर, हिसार में हुआ है, बताओ तो क्या नाम है उनका, तो उसका नाम क्या है? वो साइकोलॉजी पढ़ाएंगे बेटा, और ठीक है साइकोलॉजी पढ़ाएंगे वो मैडम, शिक्षा जो सीडीपी होता है ना, मेरे जस्ट बाद क्लास होती है। तो वो कहाँ है, कौन है? साइना नेहवाल बोलने वाले, क्या नाम है? साइना नेहवाल। अगला है हरियाणा के किस शहर में एम ए आई हाइपोक्सिक सेंटर स्थापित किया गया है? हिसार, कुरुक्षेत्र, चंडीगढ़, सोनीपत। कहाँ पर ये सेंटर स्थापित किया गया है बताइए, कहाँ पर ये सेंटर स्थापित किया गया है? तो इसके आंसर आप क्या देने वाले होंगे? सोनीपत में स्थापित किया गया है। दस मिनट। साक्षी मलिक ने किस भार वर्ग में रियो ओलंपिक 2016 में पदक जीता और ब्रॉन्ज मेडल मिल गया उनको जाते जाते? तो साक्षी मलिक ने जब हम बात करेंगे तो किस भार वर्ग में 2016 में कांस्य पदक अपने नाम किया था?
बावन किलोग्राम, अड़तालीस किलोग्राम, सैंतालीस किलो, सड़सठ किलोग्राम और अट्ठावन किलोग्राम। क्या देंगे? अट्ठावन किलोग्राम भार वर्ग में। इनमें से किसका संबंध कुश्ती से नहीं है? गीतिका जखड़, अलका तोमर, नवजोत कौर और प्रिया पुनिया। इनमें से किसका संबंध जो है वो कुश्ती से नहीं है? तो किसका संबंध कुश्ती से नहीं है? प्रिया तोमर का संबंध कुश्ती से नहीं है। इनमें से हरियाणा राज्य के किस खिलाड़ी ने सत्रहवें एशियाई खेलों में स्वर्ण पदक जीता? सत्रहवां एशियाई खेल अठारहवां हुआ था दो हज़ार अठारह में। कहाँ पर हुआ? वो हुआ था अपने इंडोनेशिया जकार्ता में। और अभी दो हज़ार बाईस में होने थे, वो तेईस में होंगे और वो चीन में होंगे। सत्रहवां की तो आया था वो। सत्रहवें एशियाई खेल कहाँ पर हुए थे? तो कोई पूछे कि सत्रहवें एशियाई खेल हुए थे तो वो हम बात करेंगे तो ग्लासगो में हुए थे। कहाँ पर हुए? ग्लासगो में हुए थे, बिल्कुल जी। तो उसमें किसने का क्या कहा है, किस खिलाड़ी ने ऐसे खेलों में स्वर्ण पदक जीता इनमें से? तो योगेश्वर दत्त ने, सुशील कुमार, अनिल फोगाट और नितिन कुमार। निचले तो है नहीं किसी कीमत पर। सुशील कुमार और योगेश्वर दत्त, योगेश्वर दत्त आंसर आने वाला है इसका। और निर्मल तंवर भारतीय वॉलीबॉल टीम के कप्तान रहे हैं, उनका संबंध हरियाणा के किस जिले से है? तो अंबाला, फरीदाबाद, गुड़गांव, पानीपत। निर्मल तंवर भारतीय वॉलीबॉल टीम के कप्तान हरियाणा के किस जिले से हैं? तो उसका संबंध आप क्या देने वाले होंगे? पानीपत इसका आंसर आपके द्वारा दिया गया है। श्री भूपेंद्र सिंह हुड्डा की बहू श्वेता हुड्डा किस खेल से संबंधित हैं, जिन्होंने किस खेल में स्वर्ण पदक जीता हुआ है? किस खेल में दीपेंद्र सिंह हुड्डा की जो बहू मिसिज जो है उन्होंने किस खेल में स्वर्ण पदक जीता हुआ है? कुश्ती, घुड़सवारी, मुक्केबाजी, भारोत्तोलन। जल्दी जल्दी आंसर दीजिए भाई। तो आंसर क्या देंगे आप? घुड़सवारी से इनका संबंध माना जाता है। आखिरी सात क्वेश्चन बच गए बस, टोटल फिफ्टी क्वेश्चन है। निम्नलिखित में से कौन सी कपिल देव की आत्मकथा नहीं है? मतलब कौन सी कथा नहीं है इनमें से? Flying it the my way, इनका कोई संबंध नहीं है। नेपाल और चीन से माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने वाली महिला, पहली महिला भारतीय कौन थी? पहली भारतीय महिला कौन थी बताइए?
बचेंद्री पाल, अनीता कुंडू, किरण बेदी और सानिया मिर्जा। तो अनीता कुंडू ऐसी हैं जिन्हों जिनके द्वारा ऐसा किया गया है। हरियाणा में खेल के क्षेत्र में वर्ष 2019 के लिए पद्मश्री पुरस्कार किस, किसे मिला? हरियाणा में खेल के क्षेत्र में 2019 के लिए पद्मश्री पुरस्कार किसे मिला? युवराज सिंह, बजरंग पुनिया, दीपा मलिक और साक्षी मलिक। तो उसकी जब बात करेंगे तो बजरंग पुनिया के द्वारा ये मिला है। आज का फिफ्थ लास्ट क्वेश्चन है, किस खिलाड़ी ने ऐसे खेलों में 2018 में 810 मीटर में स्वर्ण पदक जीता? क्या बात है, 800 मीटर में 800 मीटर में स्वर्ण पदक जीतने की बात आती बिना खेलता यह चीज़, तो इसका आंसर आएगा बी मंजीत सिंह। निम्नलिखित में से कौन सा प्रसिद्ध क्रिकेटर हरियाणा से है? इनमें से कौन से प्रसिद्ध क्रिकेटर हरियाणा से हैं? कपिल देव, एवं रोहित शर्मा मुंबई, एम एस धोनी झारखंड, सचिन तेंदुलकर महाराष्ट्र मुंबई, और बोलेंगे इसका आंसर एक ही आएगा, कपिल देव। गुड़गांव के किस स्टेडियम को द्रोणाचार्य स्टेडियम के नाम से जाना जाता है? गुड़गांव के किस स्टेडियम को द्रोणाचार्य स्टेडियम के नाम से जानते हैं? Nehru stadium, Mahavir stadium, Shivaji stadium, इनमें से कोई नहीं। अपने आप का जो है सबसे बड़ा स्टेडियम कौन सा है भारत का? भारत का क्रिकेट सबसे बड़ा स्टेडियम है Narendra Modi cricket stadium. Narendra Modi cricket stadium ये विश्व का ही है सबसे बड़ा, भारत का ही क्या, ये विश्व का सबसे बड़ा है। कहाँ पर है? अहमदाबाद में, जहाँ पर आईपीएल का फाइनल होता है। और यहाँ पर अभी हाल ही में अपना वर्ल्ड कप जो होगा ना, अभी आ, क्रिकेट का वर्ल्ड कप, उसका फाइनल भी यहीं खेला जाएगा, भारत और किसके बीच में? ऑस्ट्रेलिया के बीच में, है ना। देखते हैं किसके बीच में खेला जाएगा, भारत तो होगा ही उसमें, ये तो श्योर है। एक बार आपने अभी तक लाइक नहीं किया सबने, सेशन को लाइक करो, हैं गलत बात है भाई तारी, करो जल्दी लाइक करिए बेटा। तो ये आप माना जाता है, तो आंसर क्या देंगे? नेहरू स्टेडियम के नाम से उसको जाना जाता है। हरियाणा के किस भारतीय खेल निशानेबाजी ने निशानेबाज ने ग्रीष्मकालीन युवा ओलंपिक 2018 में स्वर्ण पदक जीता है? ग्रीष्मकालीन युवा ओलंपिक 2018 में स्वर्ण पदक जीता। कितने मंथ की पूछता है? आठ महीने, ज़्यादा ज़्यादा सात आठ महीने बहुत हैं। संदीप राजपूत, अभिषेक वर्मा, अनीस बनवाला और मनु भाकर।
फोर्टी नाइन्थ क्वेश्चन का आंसर आप देंगे तो क्या देने वाले हैं? तो ये क्या है, मनु भाकर ने जीता है। मनु भाकर शूटिंग में अच्छा खासा जाना माना नाम है, आपको पता होगा, जानते होंगे इससे। तो राज्य के उत्कृष्ट खिलाड़ियों के लिए हरियाणा सरकार सर्वोच्च नाम बताइएगा, राज्य में उत्कृष्ट खिलाड़ियों के लिए हरियाणा सरकार कौन सा पुरस्कार देती है? तो हरियाणा सरकार कौन सा पुरस्कार देती है? तो बोलेंगे भीम पुरस्कार। ये सबसे बड़ा पुरस्कार है हरियाणा में खिलाड़ियों को दिया जाने वाला। हरियाणा में खिलाड़ियों को दिए जाने वाला सबसे बड़ा पुरस्कार की जब हम बात करेंगे तो वो कौन सा है? तो आप ये देने वाले हो। हरियाणा में सबसे बड़ा पुरस्कार जो खिलाड़ियों को दिया जाने वाला सबसे बड़ा पुरस्कार है वो है भीम पुरस्कार, ठीक है। और जूनियर खिलाड़ियों को दिया जाने वाला सबसे बड़ा पुरस्कार है एकलव्य, ठीक है। लेकिन ये सीनियर खिलाड़ियों को दिया जाने वाला सबसे बड़ा बताएंगे भीम पुरस्कार जिसको जो मिलता है उसको कितनी पुरस्कार राशि मिलती है? भीम पुरस्कार जिसको मिलता है तो उसको कितनी पुरस्कार राशि मिलती है ये मुझे बताएंगे एक बार। जैसे होता है ना कि 25 लाख रुपए दिए जाते हैं किसको, यदि मेजर ध्यानचंद खेल रत्न जीतता है तो इसको कितना दिया जाएगा? 5 लाख रुपए तो कम से कम दिए जाते होंगे, कम से कम पाँच एक लाख रुपए तो दिए जाते होंगे। देखो भाई नहीं तो कितने पैसे दिए जाते हैं? तो 5 लाख रुपए। क्या है पॉलिटिकल पर क्लास? वो भी होगी भाई, वो भी होगी, चिंता मत करो, सब क्या होगा। तो आज के लिए केवल इतना ही कर लेते हैं। और यदि आप आज महापैक की फैसिलिटी दे रखी है भाई तो जाके उसका फ़ायदा ले इसको हो 880 रुपये में, मतलब सस्ते मिलने लग रहा है चीज़, ठीक है। तो आप adda247 पे जाएंगे तो आप क्या कर सकते हैं, आप ऑल कोर्सेज में जाते हैं adda247 ऐप को डाउनलोड करने के बाद स्टेट एग्जाम में, तो आपको क्या दिखाई देगा, हरियाणा। हरियाणा में आप जैसे मान लो तैयारी कर रहे हो, मान लो ग्रुप डी का अभी नज़दीक पेपर है तो आप अर्जुन बैच ले, ले, ले सकते हैं, लेकिन आप लेना क्या महापैक, जिसमें दिल्ली पुलिस कांस्टेबल या हरियाणा पुलिस का भी बैच है, और साथ में जब आप तैयारी कर रहे हैं तो मॉक टेस्ट भी इसी में मिलेंगे, ठीक है। तो मौका है यो, और इस मौके का फ़ायदा उठा लो। कोड लगाओ Y737, अप्लाई कर लियो। इसको अप्लाई करते ही कितने रुपए का हो जाएगा, 919 रुपये का। तो 919 रुपये में नहीं लेना यो, 880 रुपये में लेना है, ठीक है। कौन लगाओगे तो 879 रुपये लगेंगे। कौन सी ऐप पर, adda247 ऐप पर, ठीक है। जाके फ़ायदा उठा लो बेटा। इसका कोड, कूपन कोड लगेगा Y737, ये कूपन कोड लगेगा तभी बात बनेगी, तभी आप इसको ले पाएंगे, ठीक है। तो इसका फ़ायदा उठा लो। सर न्यू न्यू सर क्या पढ़ाएंगे, क्या पढ़ाएंगे मतलब न्यू सर क्या पढ़ाएंगे? अभी ये न्यू सर आए हैं, इंग्लिश पढ़ाने वाले हैं, और एक और सर आएंगे वो पॉलिटिकल साइंस पढ़ाएंगे जल्दी ही। चलो आज के लिए बस इतना ही कर लेते हैं। डेली ना बताया करो जी भाई, जो कोई एक आधा नया आ जाए उसका तो बताऊँ डेली तो, ठीक है। चलो बाय बाय, गुड नाइट, मिलते हैं सुबह सुबह 7 बजे, ज़रूर रहियो। धन्यवाद।
जैसा कि आप जानते होंगे Haryana में ग्रुप डी की लगभग तेरह हज़ार भर्तियां आने वाली हैं और वो एग्जाम जैसा कि नोटिफिकेशन में दिख रहा है कि भाई सितंबर लास्ट या अक्टूबर में एग्जाम हो सकता है, तो उसके लिए Haryana Adda247 Arjun बैच आ रहा है। तो किसका इंतजार कर रहे हो? मात्र नौ सौ निन्यानवे रुपये आप इन्वेस्ट करके आप उस बैच में एनरोल हो सकते हो। तो इसके लिए adda247 ऐप को डाउनलोड करो।